दोस्तो बिग बॉस सीजिन 15 के लाइफ फीड में इस समय करके अंदर लाइट सॉफ होने के बाद में तेज़े स्वी परकास और करन कुंदरा विकेंड के वार एपिसोड को लेकर चर्चा करते हुए दिखाई दे रहे हैं इस दोरान दोस्तो तेज़े स्वी परकास ने करन के सामने एक ऐसी बात कही है जिसे सुनने के बाद में कहीं न कहीं करन कुंदरा भी काफी हैरान रहे गए दरसल दोस्तों वीकेंड के बार एपिसोड की बात करते वे तेजे सुने कहा कि देख आज फ्राइडे हो चुका है और आज वीकेंड का बार एपिसोड सूट होने वाला है लेकिन मैं आज सल्मान सर के सामने निशानत, परतिक और समिता के ऐसी बेंड बजाऊंगी ना तो तू देखता रह जाएगा ये सुनकर दोस्तो करन ने कहा कि तू क्या बेंड बजाएगी मेरी तो इस बार खुद की बेंड बजने वाली है मैंने कितने दंगे किया है गर के अंदर उन सारी बातों पर सल्मान सर मेरे उपर काफी बढ़कने वाले है मेरी तो फटी पड़ी है ये सुनकर दोस्तो तेजे सुरी ने कहा कि देख यार तेरी एक सबसे बड़ी गलती ये है कि गर के अंदर जब भी कोई लड़ाई जगरा कुछ भी होता है तेरी बात तो तु कभी भी अपना खुलकर मुद्दा नहीं रखता है किसी के सामने तो हर छोटी मूटी चीज को इग्नोर कर देता है और किसी भी मेटर में अपने कोई वर्ड ही निदेता कोई बोलता ही नहीं है हमेशा जब देखो किसी से भी जगरा होगा या तो उसे उठा कर पटेक देगा या फिर कोई कोने में जाकर चुपचा बेड़ जाएगा कभी खुलकर अपने विचार भी दो व्यक्त कियागर ये सुनकर करर ने कहा कि अब मैं कोशिश करूँगा तुने बिल्कुल सही बात कही है आगे से मैं अपने विचार खुलकर रखूँगा और मुद्डो पर खुलकर बात भी करूँगा लेकिन दोस्तो तेजेस्भी ने कहा कि अब कुछी दिनों की बात बची है शोग को कुछी अफते बचे है लेकिन तुक कम से कम मेरे से ना सही आपने दोस्त उमर से तो अकल ले ले उमर हर छोटी मुद्धी बात पर अपने जो मुद्धे है वो खुल कर जन्ता के सामने और गरवालों के सामने रखता है और उसका ये तरीका मुझे काफी अच्छा लगता है लेकिन तेरे में ये कमी है कि तू अपने मुद्दे कभी भी किसी के सामने खुल कर नहीं रख पाता फिर दोस्तों यहाँ पर करन ने वादा तो कर दिया है कि अब से वो यानिकी कल से ही अपने जो कुछ भी मुद्दे होंगे उनको जन्ता के सामने और गर्वालों के सामने खुल कर रखना चाहेंगे लेकिन देखना दिल्चस्प होगा कि क्या वाकई करन कुंद्रा ऐसा कुछ करते हैं या फिर उन्होंने केवल तेजू के सामने उनका दिल रखने के लिए कहा है फिलाल दोस्तों आपको क्या लगता है क्या वाकई करन कुंद्रा अपने जो विचार है उनको अपने मन में ही दबाय बैठे देते हैं या फिर वो अपने विज़ारों को प्रस्तुत भी करते हैं आप हमें कमेंट करके अपनी राही जरूर बताईए यदि आप भी करन और तेजा के फेन हैं तो वीडियो का लाइक करना बिल्कुल भी ना भूले